हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल SJ hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं एक सिंपल सी पर टेस्टी सब्ज़ी बनाते हैं। तो उसके लिए कुकर रखा है, कुकर गर्म हो गया है। फिर हमने डाल दिया है सरसों का तेल लगभग एक चमचा, और फिर डाल दिया हमने आधा चम्मच जीरा। जीरा भी जब थोड़ा सा लाल हो गया तो फिर डाल दिया आठ दस कलियाँ लहसुन की, वो भी ब्राउन हो गई हैं। तो उसके बाद डाल दिया हमने एक बड़ा प्याज, जो बहुत बारीक नहीं है और बहुत मोटे टुकड़ों में नहीं कटा हुआ है। तो अभी इसको भी भून लेंगे। ये ब्राउन हल्का सा ब्राउन होने लगा है तो इसको भी भून लेते हैं, प्याज को भी। और प्याज अच्छा सा ब्राउन हो गया है, फिर डाल दिया हमने टमाटर, एक बड़ा टमाटर है ये, और डाल देंगे साथ में स्वाद अनुसार नमक। नमक से टमाटर जल्दी गल जाता है। तो दोस्तों ये सिंपल सी सब्ज़ी है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तो इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो टमाटर भी गल गए हैं, तो चलो अब डाल देते हैं इसमें मसाले। तो आधा टीस्पून हमने डाल दिया है हल्दी पाउडर, और दो टीस्पून डाल दिया है धनिया पाउडर, और आधा टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, और आधा टीस्पून हमने डाल दिया है गरम मसाला पाउडर। तो मसालों को अच्छे से इनको भून लेते हैं। तो मसाले भुन गए हैं, और बहुत ज़्यादा मसाले नहीं, बहुत हल्के मसाले, बस बेसिक सिंपल वाले मसाले हैं। इन्हीं से इतनी टेस्टी गजब की सब्ज़ी बन जाती है। और साथ में हमने डाल दिया इसमें पाव भाजी मसाला। तो एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है पाव भाजी मसाला, और साथ में डाल दिया है मटर। तो ये आलू मटर की सिंपल सी पर टेस्टी सब्ज़ी बना रही हूँ मैं आज। तो फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और थोड़ा सा नरम हो गए थे मटर, तो साथ में डाल दिया हमने आलू, ये नई वाली आलू हैं। और मसालों के साथ इनको अच्छे से मिक्स कर दिया है। उसके बाद ढक दिया है बस दो मिनट के लिए। तो दो तीन मिनट हो गए हैं और अच्छे से इनमें मसाला और सब्जियां एकदम से मिल मिक्स हो गई हैं। तो अभी डाल देंगे इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी। और पानी डालने के बाद ढक के मैंने तीन सीटी आई। उसके बाद देखा थोड़ा सा लगा कि मुझे हल्का सा पानी थोड़ा सा रसा ज़्यादा है, तो बस मैंने थोड़ा सा और चढ़ा दिया दो मिनट के लिए। तो हो गई हमारी यम्मी सी रसेदार सब्ज़ी तैयार। और डाल देते हैं हरी धनिया पत्ती। तो टेस्टी सब्ज़ी हो गई है तैयार। बहुत आसान तरीका है बनाने का। तो फ्रेंड ट्राई करना, बनाना ज़रूर। और मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.